हेलो दोस्तों प्रभात एक्जाइम के इस यूट्यूब चैनल पे आप सब का स्वागत है मैं आप सब का स्वागत करता हूँ एक वार फिर से एक नए नोटिफिकेशन के साथ और इस वार तो आप लोगों के लिए नौकरियों की बारिशी हो गई पिछले वीडियो में मैंने आप से बात की थी रेलवे के नोटिफिकेशन के बारे में और आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश के लेखफाल भरती 2019 एक्जाइम के बारे में जिसका नोटिफिकेशन बस अभी एक दिन पहले ही आया था और वो जो एक्जाइम कंड़क्ट कराएगी वो संस्ता ह इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आप सबको गौर करने वाली है वो है कि इस एक्जाइम में बैठने के लिए जो आपकी एलेजिबिलिटी है उसके लिए ट्रिपल सी की आवर शेक्ता बिल्कुल भी नहीं है तो बिल्कुल ही निश्चिंत रहे आपके पास अब लिए तयार करना होगा इसकी जो ओनलाइन रेजिट्रेशन की डेट है वह है छे मार्च से यह स्टार्ट हो रही है जिस दिन इसकी नौटिफिकेशन आई त्योंसी दिन से इसका रेजिट्रेशन स्टार्ट हो चुका था ऑनलाइन सुल्क जो है उसकी प्राड़म जो डेट दी गई है वो भी 6 मार्ची है इसी दिन से आप इसके जो है ऑनलाइन फी भी जमा कर सकते हैं इसके अंतिम्तिती है वो 5 एप्रिल 2019 है और इसमें अगर आप कोई संसोधन करना चाहते हैं जिसमें कि अगर आपको कोई चीजों में बदलना चाहते हैं आपके नाम में कोई गलती हो गई डेट ऑफ बर्थ में हो गई तो वह है बारह एप्रिल तक आप इसमें कोई भी संसोधन कर सकते हैं क्या है यह चक्वंदी लेख पाल इसमार जो यूपी एसससी ने लेख पाल के लिए जो वेकेंसी निकाली है इसमें कुल 1364 पद है 1364 पदों के लिए एक्जा का फोटो और आपके जो सिगनेचर है उसके आपके पास उसको अपलोड करना होगा फॉर्म में जो भी विवरन होगा जैसे कि नाम है डेट अब बर्थ है आपके जितने भी डिगरी है उसके डिटेल के बारे में यह सारी चीज़ें आपको वहां पर भड़नी होगी फिर आ आपको फी पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप चाहें तो SBI में कहीं भी आप जाके रशीद ले सकते हैं वहां से फॉर्म फिलब करने के बाद आप सीधे सीधे ऑनलाइन इसे भर सकते हैं और फिर आपका कैंडिडेट रेइस्टेशन का फॉर्म पूरा हो जाएगा इसमें आप ये चीज है कि आप जो भी नोटिफिकेशन है उसे आप देख सकते हैं ऑनलाइन भी जाके जिसमें कहीं कुछ important details दिये गए हैं कि अगर आप photograph ले रहे हैं तो उसमें क्या-क्या होनी चाहिए वो बिल्कुल ही detail है जो यहां मैं आपको दिखा रहा हूं कि चेहरे तक साफ दिखना चाहिए चेहरे के दोनों किनारे यानि दोनों कान आपको साफ दिखने चाहिए तो यह सारे बहुत सारी इसके कुछ details हैं जो आप यहां से बढ़ सकते हैं फिर उसने फोटो के बारे में detail दिया है कि कितना उसका width होना चाहिए कितनी length होनी चाहिए तो यह स तो takeory मैं मैं तो आपको देने होंगे 160 रुप वहीं अगर आप OBC में हैं तो भी आफको अन्रिजर्फ वाला ही हाँ पर मिला जा रहा है सब्सक्राइब करना तो यहाँ रहा और ताब से आपका टोटल चार्ज यहां पे हो जाएगा अब हम बात करेंगे इसकी वेकेंसी डीटेल्स के बारे में सबसे पहले तो पद का नाम क्या है पद का नाम है चकबंदी आयुक्त और उसका नाम हो जाएगा जो आपको एक्जाम के थुरू होगा वो होगा चकबंदी लेखपाल क्या वेतनमान है 21,700 से 2000 तक के ग्रेड पेपे उसके लिए आपकी आयु कितनी होनी चाहिए 18 से 40 वर्स तक के बीच इसमें जो आप टोटल सीट की अगर आप इसकी देखेंगे कि किस तरस उन्होंने सीट को बाटा है सभी कैटेगरी में तो जानके आपको आश्चर्ज होगा कि ST के लिए जो सेड्यूल टाइप्स होते हैं और OBC अधर बैकवर्ड कास्ट हैं इन सब के लिए कोई भी सीट यहां अलग से नहीं रखी गई इसलिए कहीं न कहीं मन में एक डॉट तो चले ही जाता है कि अगर constitutional provision है आपको reservation मिलना तो यह जो vacancy निकली है अगर यहां पे किसी इन दोनों के लिए seat reserve नहीं है तो क्या यह फिर से vacancy को निकाली जाएगी notification फिर से आएगी वो हम बाद में देखेंगे लेकिन सवाल तो इस पे जरूर उठेंगे वहीं अगर आप बात करेंगे अनुसुची जाती के लिए तो कुल 362 seat हैं और यह total मिला के हो जाएगा 1364 seat जिसके लिए यह exam conduct करा ही जाएगी अब बात करेंगे इसके प्रतं चर्ण के जो exam होंगे उसमें कौन-कौन से subject होंगे यानि इसकी हम लोग बात करेंगे कि इसमें syllabus क्या होगा मैं आपको यहां detail में बताता हूँ इसमें जो प्रतं चर्ण में होगा वो written test होगा जिसमें आपको सामान हिंदी से सामान हिंदी से टोटल 40 question पूछे जाएंगे जिसके कुल marks हो जाएंगे 20 वहीं गनित से math से आपको यहां भी 40 question पूछे जाएंगे कुल अंक 20 सामान यान general knowledge से 40 question पूछे जाएंगे कुल अंक हो जाएंगे 20 और ग्रामीन छेत्रों से संबंदित बिंदू पे आपको 40 question पूछे जाएंगे और यह कुल हो जाएंगे marks 20 यानि कुल 80 mark का यह paper होगा और इसके लिए जो आपको समय दिया जाएगा वो होगा 2 घंटे आप सब को एक आप सब के लिए एक और खुसकबरी यहां पर प्रभात प्रकाशन की ओर से आ रहा है कि इन्होंने UPSSC चकबंदी लेखपाल के लिए 20 practice set का एक किताब ला रहे हैं यह लोग बहुत ही जल्द आपको market में मिल जाएंगे जब तक आप form इसका fill up करेंगे अगले दिन market में जाएंगे आपको यह किताबे मिल जाएगी इसमें 20 practice set होंगे अगर इसकी तयारी आपने अच्छे से कर लिए तो यह जो 1300 seat आपके general category के लिए और 300 के करीब SC के लिए तो समझ यह इसकी पूरी बहतरीन तरीके से तयारी के बाद हो सकता है कि यह SC आपका ही होगा अब इस exam के हम लोग eligibility के बारे में बात करेंगे तो वो है कि उत्तर प्रदेश की intermediate परिक्षा या सरकार द्वारा उसके समकच मानिता प्राप यानि अगर आप UP से हैं तो वहां का आपने intermediate परिक्षा पास किये हैं तो आप इस exam में बैठ सकते हैं या पूरे भारत वर्स में इसके समकच लगवा कहीं पर आप 12 देखेंगे कहीं पर जिस तरह के भी प्रणाली है exam की प्रणाली उस इसाब से अगर आप इसके समकच कोई भी परिक्षा आपने पास की है तो आप इस exam में बैठ सकते हैं आपको एक और बात यहां गौर करनी होगी अगर आप UP के नागरिक नहीं है तो SC, ST या OBC के लिए जो भी reservation का criteria है वो आपको यहां से नहीं मिलेगा आयू सिमा है maximum 40 वर्स यानि अगर आप जिस दिन परिक्षा का दिन ताई हुआ है उससे पहले आपने 40 वर्स की उमर पार कर लिया है तो आप इस exam में बैठने के लाइक नहीं होगे या आपकी उमर 18 वर्स से पहले की है तो भी आप नहीं बैठ पाएंगे यानि जो यहां पे age criteria है वो 18 से 40 साल तक का है वहीं आप सब के मन में एक और सवाल आ रही होगी कि अभी जो सरकार ने economically backward section के लिए 10% का reservation दिया क्या वो यहां मानने होगा बिल्कुल होगा इस notification में बिल्कुल ही बरे अक्षरों में लिखा गया है economically weaker section के लिए क्या आरक्षन होगा तो सरकार के central government के guideline के हिसाब से यहां पे 10% आपको reservation मिलेगा अगर आप इसके जो भी qualification है उसको अगर आप qualify करते हैं तो आपको ज़रूर यहां से मिलेगा 10% का आरक्षन तो दोस्तो इसी के साथ मैंने आपको इस notification से जितनी भी जानकारियां थी वो सारी आपको मोहया करा दी है आप हमारी YouTube channel पे बने रहे यहां पे आपको हम online भी काफी practice set देने वाले हैं आने वाले समय में उसका आप नियमित रूप से इस्तेमाल करें साथ ही जो यह जो बूक आने वाली है प्रभात प्रकार्शन की तरफ से 20 प्रैक्टिस सेट का यह जरूर आप एक बार ले ले देखें और इसका प्रैक्टिस करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें